Once again welcome back to channel ssc preparation. सबसे पहले आप लोगों के लिए गवर्नमेंट जॉब की अपडेट। पोस्ट ऑफिस डिपार्टमेंट में आप लोग आवेदन कर सकते हैं। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट में आप लोग आवेदन कर सकते हैं। Postal assistant, sorting assistant, postman, mail guard और मल्टीटास्किंग स्टाफ की वैकेंसीज रहने वाली है। इन पदों के लिए आप लोग 9 दिसंबर 2023 तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। बाकी इनके लिए नोटिफिकेशन और अप्लाई लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। पोस्टल असिस्टेंट और सोर्टिंग असिस्टेंट के लिए क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन रहेगी। पोस्टमैन और मेल गार्ड के लिए क्वालिफिकेशन प्लस टू पास रहेगी और मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए अगर आप लोग 10th पास है तो भी आप लोग आवेदन कर सकते हैं। सैलरी आप लोग चेक कर सकते हैं, बहुत बढ़िया। पोस्टल असिस्टेंट के लिए पच्चीस हज़ार से लेकर इक्यासी हज़ार के बीच में रहने वाली है। वहीं मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए सैलरी अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक रहने वाली है। ऑल इंडिया के लिए जॉब वैकेंसी आई है। हिमाचल में भी multitasking staff, mail guard, postman, sorting assistant और पोस्टल असिस्टेंट की वैकेंसीज भरी जा रही हैं। आवेदन करने के लिए अलग अलग वैकेंसी के लिए अलग अलग आयु है। आयु अठारह से लेकर सत्ताईस वर्ष के बीच में है। बाकी S C, S T, O B C को आयु में यहाँ पर छूट भी दी गई है। इन वैकेंसी के लिए कोई रिटन एग्जामिनेशन नहीं होगा, डायरेक्ट आप लोगों को अप्लाई करना है और आप लोगों का सिलेक्शन होगा। आप लोग अगर स्पोर्ट्स कोटा से हैं तो आप इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। बाकी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कि कौन कौन सी स्पोर्ट्स को यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो अगर आप स्पोर्ट्स कैटेगरी से हैं तो आप इन पदों के लिए आवेदन जरूर करें। कोई रिटन एग्जामिनेशन नहीं है, सीधा आप लोगों का यहाँ पर सिलेक्शन होगा। हिमाचल प्रदेश में डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट में यहाँ पर 17 वैकेंसीज भरी जा रही हैं। ऑल हिमाचल से कैंडिडेट इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा बड़े फैसले लिए गए हैं। हजारों बेरोजगार युवाओं के लिए बड़ी खुशखबरी रहने वाली है। प्रदेश में जल्द खत्म होगा नौकरियों का सूखा। जल शक्ति विभाग में 5000 वैकेंसीज भरी जाएंगी, वन विभाग में दो हज़ार दो सौ इकसठ वैकेंसीज भरी जाएंगी और शिक्षा विभाग में 6000 पदों को भरने की प्रक्रिया सरकार जल्द ही शुरू करेगी। राज्य चयन आयोग के गठन के बाद सरकार ने जिन पोस्ट कोड पर कोई केस नहीं है उनके परिणाम घोषित करने की तैयारी कर ली है। प्रदेश में नई नौकरियों की बात करें तो जल शक्ति विभाग, वन विभाग और शिक्षा विभाग में भर्ती की प्रक्रिया को जल्द शुरू कर दिया जाएगा। हिमाचल प्रदेश के युवाओं में खासा आक्रोश था कि नई सरकार जो है भर्तियां शुरू नहीं कर रही है। ऐसे में सरकार ने अब ये फैसला ले लिया है कि जिन पदों को लेकर किसी तरह का कोई कोर्ट केस नहीं चल रहा है, ऐसे पदों पर भर्ती प्रक्रिया को जल्द ही शुरू किया जाए। इसी कड़ी में जल शक्ति विभाग में पाँच हजार पद, वन विभाग में दो हजार दो सौ इकसठ पद और शिक्षा विभाग में छह हजार पदों के ऊपर सरकार जल्द ही भर्ती प्रक्रिया को शुरू करेगी। सरकार ने राज्य चयन आयोग और पब्लिक सर्विस कमीशन को परीक्षा आयोजित करने के बारे में पत्र भेजा है। तो हजारों युवाओं के लिए बड़ी खुशखबरी रहेगी अगर इन सारे डिपार्टमेंट में भर्ती प्रक्रिया को सरकार जल्द शुरू करती है। हिमाचल प्रदेश में कैबिनेट मीटिंग भी 18 को रखी गई है। ऐसे में इन भर्तियों के संबंध में इस कैबिनेट मीटिंग में सरकार बड़े फैसले ले सकती है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और आंगनबाड़ी सहायिका पदों के लिए आप लोग 28 नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं। बाल विकास परियोजना कार्यालय रिवालसर द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिका पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। अगर आप भी रिवालसर से बिलोंग करते हैं आप इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट से चेक कर लें कहाँ कहाँ पर वैकेंसीज खाली पड़ी हैं। आंगनबाड़ी सहायिका के लिए सैलरी पाँच हज़ार दो सौ और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के लिए सैलरी नौ हज़ार पाँच सौ रुपये रहेगी। Please show support, like, share, subscribe.